मनरेगा से बेकार कोई भी योजना नहीं है, लोकसभा में नरेंद्र मोदी ने कहा। नरेंद्र मोदी को इकोनॉमिक्स की कोई समझ नहीं है। 2014 के बाद अमेरिका से मशहूर दो तीन इकोनॉमिस्ट मेरे पास आए, मेरे से मिलने आए और उन्होंने मुझे एक बात बताई, कहा देखिए राहुल जी, हमने हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था की एनालिसिस की, हम ये समझना चाहते थे कि 2004 से 2014 तक हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था इतनी तेजी से क्यों बढ़ी। आप हैरान हो जाओगे हमें क्या पता लगा। मैंने कहा क्या पता लगा? कहते हैं राहुल जी, हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था की तेजी से बढ़ने का कारण मनरेगा और किसान कर्जा माफी थी। मैंने कहा यह बताइए कैसे, आप कैसे कह रहे हो? उन्होंने कहा देखिए राहुल जी, जब यूपीए की सरकार ने मनरेगा किया, लागू किया, सीधा पैंतीस हजार करोड़ रुपए हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में गया। जब यूपीए सरकार ने सत्तर हजार करोड़ रुपए किसान का कर्जा माफ किया तो वो सत्तर हजार करोड़ रुपए सीधा हिंदुस्तान के किसान के बैंक अकाउंट के अंदर गया। जैसे ही मजदूरों के बैंक अकाउंट में और किसानों के बैंक अकाउंट में यह पैसा गया, वैसे ही किसानों ने, मजदूरों ने गांव में चीजें खरीदना शुरू किया। टूथपेस्ट, टूथब्रश, शर्ट, पैंट, जूता, गाड़ी, उन्होंने ये माल खरीदना शुरू किया। जैसे ही उन्होंने माल खरीदना शुरू किया, फैक्ट्रियों ने माल बनाना शुरू किया। जैसे ही फैक्ट्रियों ने माल बनाना शुरू किया, युवाओं को रोजगार मिला, हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ने लग गई।